Hello friends, welcome to our channel the Prishita show. आज का हमारा वीडियो बेस्ड है कि बच्चे को बाथ देते टाइम आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है। इस वीडियो में हम ये डिस्कस नहीं करेंगे कि how to take bath, आपको बच्चे को नहलाना कैसे है। सिर्फ हम इस वीडियो में ये डिस्कस करेंगे कि uh, नहलाते टाइम आपको किस किस चीज़ों का ध्यान रखना है, क्योंकि uh, वही कुछ कुछ चीज़ें हमने हमसे मिस हो जाती है और फिर uh, बच्चे की स्किन जो है वो डल होनी शुरू हो जाती है, ड्राई होनी शुरू हो जाती है। तो यही हम डिस्कस करेंगे आज। वीडियो अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। बच्चे को नहलाते टाइम तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है पानी के टेम्परेचर का। विंटर्स है तो डेफिनेटली आप पानी गर्म करके बच्चे को नहलाएंगे और समर्स में भी मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप बिल्कुल ठंडे पानी से उसको ना नहलाएं, क्योंकि हमारी बॉडी अलग तरीके से काम करती है, बच्चे की बॉडी अलग तरीके से काम करती है, उसकी बॉडी, उसकी स्किन बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होती है। तो आप डायरेक्टली ठंडा पानी उसकी बॉडी पे ना डालें, आप थोड़ा सा गुनगुना वाटर उसकी बॉडी पे डालें, चाहे समर्स है तब भी। तो पानी का टेम्परेचर का आप ध्यान रखें कि विंटर्स है तो भी बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं होना चाहिए, तो भी गुनगुना सा पानी हो, और समर्स हैं तो भी आप थोड़ा सा ल्यूक वार्म वाटर ले सकते हैं। पानी जिस समय आप बच्चे का रेडी कर रहे हैं उसमें थोड़ा सा डिटॉल या सेवलॉन ज़रूर डालें। उसे जब बच्चे नहाते हैं तो वो बहुत अच्छा रहता है पानी बच्चों के लिए। डायरेक्टली पानी बच्चों की बॉडी पे डालने से बेटर है कि आप डिटॉल या सेवलॉन वाला पानी से बच्चे को नहलाएं, वो ज़्यादा बेटर है बेबी के लिए। उसके बाद जो भी आप सोप या बॉडी वॉश या फेस वॉश बच्चे के लिए यूज़ कर रहे हैं वो डेफिनेटली आप बेबी प्रोडक्ट्स ही यूज़ करेंगे। बट जब भी आप यूज़ कर रहे हैं उस पर लिखा होता है नो मोर टीयर्स, लेकिन जब भी आप बच्चे के फेस पे वो अप्लाई करें उससे पहले मेरा सजेशन है कि आप अपने फेस पे उसको ज़रूर अप्लाई करके देख लें, क्योंकि प्रिशिता के केस में यही हमसे मिस्टेक हो गया था। जब स्टार्टिंग में हम उसको नहलाते थे तो वो काफ़ी ज़्यादा रोती थी और तब हमें बाद में रियलाइज़ हुआ कि वो रोती इसलिए थी क्योंकि उसकी आंखों में जो है वो साबुन बहुत ज़्यादा उसकी आंखों में लगता था। हालांकि वो बेबी प्रोडक्ट ही था, फिर भी वो सोप उसकी आंखों में बहुत ज़्यादा लगता था। तो इनिशियली हमें लगता था कि वो शायद नहाने की वजह से रो रही है, बट ऐसा नहीं था, वो बेबी प्रोडक्ट की वजह से था। तो इसीलिए मैं आपको सजेस्ट कर रही हूँ कि जो भी ब्रांड का सोप या बॉडी वॉश या फेस वॉश जो भी आप बच्चे के लिए यूज़ कर रहे हैं वो ज़रूर आप एक बार अपने फेस पे अप्लाई करें, उसके बाद बच्चे के फेस पे आप अप्लाई करें। फिर नहलाते टाइम आप एक चीज़ का और ध्यान रखें, बच्चे के नोज़ में म्यूकस फंस जाता है, डर्ट फंस जाता है, तो उसको निकालने के लिए वैसे हम नज़ल ड्रॉप्स डालते हैं, बट नहाते टाइम आप इस चीज़ का ध्यान रखेंगे तो आपको ड्रॉप्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बस आप जब बच्चे को नहला रहे हैं तो बच्चे के सिर पे, बच्चा तीन महीने से बड़ा होना चाहिए इस केस में, तो बच्चे के सिर पे आप दो तीन मग्गे पानी डालेंगे, वो पानी जब थोड़ा सा प्रेशर से उसके सिर पे पड़ेगा तो जो भी उसका डर्ट, जो भी उसका म्यूकस है वो ऑटोमेटिकली नोज़ से बाहर आ जाएगा।
आप बहुत सॉफ्ट हैंड से उसके नोज़ पे ऊपर से नीचे तक थोड़ा सा प्रेशर लगाएंगे तो आप देखेंगे कि वो ऑटोमेटिक बाहर आ जाएगा। ये प्रोसेस को आप रोज़ करो क्योंकि बच्चे की नोज़ रोज़ ही थोड़ी सी ब्लॉक हो जाती है। विंटर से तो वो ठंड की वजह से ब्लॉक हो जाती है और समर से तो क्योंकि हम सबके घर में एसी चलता ही है तो वो एसी की वजह से भी थोड़ी सी ब्लॉक हो जाती है। तो आप नहाते टाइम ये प्रोसेस ज़रूर करें, इससे बच्चे की नोज़ अच्छे से क्लियर हो जाती है। फिर जब आप बच्चे को नहला के बाहर ले आते हैं तो आपको तीन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है। एक तो आपको नोज़ अच्छे से उसका क्लीन करना है। आप इनर पार्ट बाथरूम में ही क्लीन कर देंगे, जो उसका नोज़ का अंदर का एरिया है वो बाथरूम में आपने क्लीन कर दिया, लेकिन नोज़ के बाहर के एरिया को आपको बहुत अच्छे से क्लीन करना है। बेबी को बाहर लाने के बाद उसके कानों का आपको ध्यान रखना है और उसके मुंह का आपको ध्यान रखना है। वो आप कैसे करेंगे? नोज़ के बाहर के एरिया के लिए टॉवल से आपने उसका बॉडी को अच्छे से पोंछ लिया, वो भी आप बहुत ज़्यादा ना करें, थोड़ा सा पानी उसकी बॉडी पे लगा रहे। आप इस हिसाब से बहुत सॉफ्ट टॉवल से उसको पोंछें उसकी बॉडी को। और उसके बाद नोज़ का भी आपको ऐसे ही करना है, एक साफ़ रुमाल से या कॉटन के एरिया से कुछ इस तरीके से आप उसको पोंछ लीजिए। और कान के ये पीछे का एरिया का आपको बहुत ध्यान रखना है क्योंकि हम जब बच्चे को नहलाते हैं तो उसकी बॉडी अच्छे से हम वॉश कर देते हैं, बट समटाइम्स ये कान के पीछे का एरिया जो है वो रह जाता है। प्रिशिता के केस में भी हमसे ही मिस्टेक हो गया था, इसीलिए ये चीज़ें मैं आपको बहुत बारीकी से बता रही हूँ। प्रिशिता के केस में भी यही प्रॉब्लम हुआ था कि उसके कान के जो बैक वाला एरिया है वो उसकी जो कान के पीछे की स्किन है वो ड्राई हो गई थी, वो हमसे अच्छे से क्लीन नहीं हो पाई थी। तो फिर जब हमें पता चला तो उसके बाद से अब तक हम उसको डेली बेसिस पे क्लीन करते हैं। आप वैसे तो उसको क्लीन करते रहिए, बैक बैक एरिया थोड़ा सा कॉटन से या टॉवल से आप थोड़ा सा पोंछ दीजिए। अगर बच्चे की स्किन वहाँ से अभी ड्राई हो गई है तो आप थोड़ा सा ऑयलिंग उस पर करते रहिए, थोड़ा सा लोशन लगाते रहिए। जब वो स्किन सॉफ्ट हो जाएगी, जब वो रिकवर हो जाएगी तो आप डेली बेसिस पे उसको अच्छे से क्लीन करते रहें। फिर माउथ का आपको क्या करना है, माउथ में भी आप एक साफ़ कॉटन का कपड़ा ले लें और उसका टंग क्लीन करें, क्योंकि बच्चा छोटे जब होता है तो उस टाइम पे उसको आप ब्रश नहीं कर सकते, बट एक कॉटन का कपड़ा ले लें साफ़, उसको आप अपनी फिंगर में लगाएं और उससे उसकी टंग और उसका माउथ क्लीन करें अच्छे से। तो ये दो तीन चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। ये क्लीनिंग के बाद आप बच्चे की बॉडी को मॉइस्चराइज़ बहुत अच्छे से करें। मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप फेस से लेके पैर तक उसको बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करें। फेस के लिए आप स्पेशल क्रीम्स आती हैं बच्चों के लिए, वो ले सकते हैं, और बॉडी के लिए आप बॉडी लोशन लगा सकते हैं, बट आपको मॉइस्चराइज़ बहुत अच्छे से करना है। अगर आप सुबह शाम बच्चे को नहला रहे हैं या शाम को सिर्फ आप बच्चे को स्पॉन्ज कर रहे हैं, स्पॉन्ज करने के केस में भी आप उसको मॉइस्चराइज़ ज़रूर करें। बेसिकली पानी जब भी बॉडी पे टच होगा बच्चे की, वो पानी टच होने के बाद आपको मॉइस्चराइज़ उसको करना ही है, नहीं तो बेबी की स्किन बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है, वो बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाती है, बहुत ही जल्दी डल हो जाती है। तो मॉइस्चराइज़ आप ज़रूर करते रहें।
उसके बाद में बेबी प्रोडक्ट्स का भी आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखें। कई बार क्या होता है कि लोशन या जो भी बेबी प्रोडक्ट्स हैं हम ले आते हैं, बट बच्चे की स्किन उससे डल होती चली जाती है। ये अलग अलग ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स अलग अलग बच्चे पे अलग अलग तरीके से सूट होते हैं। आप अपने बच्चे का देखें और उसके बाद में उसको यूज़ करें। अच्छा, लोशन के बाद में बारी आती है पाउडर की। वो हम सबका बहुत फेवरेट होता है। पाउडर लगाना हम बहुत पसंद करते हैं। इवन हम बड़े ही, बच्चे ही नहीं बड़े भी हमें लगता है कि पाउडर नहाने के बाद ज़रूर बॉडी पे लगाना चाहिए, बट बच्चों के केस में थोड़ा सा अलग है। आप जब बच्चे की बॉडी पे पाउडर लगा रहे होते हैं तो समटाइम्स आप बॉटल से ही उसको पाउडर को लगा देते हैं, और वो होता क्या है कि बच्चे की नोज़ के थ्रू और माउथ के थ्रू उसकी बॉडी के अंदर चला जाता है और वो अंदर जाने के बाद बहुत ज़्यादा हार्म करता है। बॉडी को मॉइस्चराइज़ करने के बाद एक्चुअली पाउडर का कोई यूज़ रह नहीं जाता। आप चाहें तो पाउडर अवॉइड भी कर सकते हैं। पाउडर लगाने की ऐसी कोई ख़ास रिक्वायरमेंट है नहीं। हम प्रिशिता को पाउडर यूज़ नहीं करते हैं, हमने कभी भी उसकी बॉडी पे नहीं यूज़ किया। बट अगर फिर भी आपको लगता है कि आपको पाउडर लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको लगता है कि आपको लगाना ही है, तो उस केस में आप हाथ पे थोड़ा सा पाउडर ले लीजिए और हाथ पे लेने के बाद अपनी फिंगर्स की हेल्प से उसको थोड़ा थोड़ा बॉडी पे जहाँ जहाँ भी जोन जोन से पार्ट पे आपको लगाना है आप वहाँ लगा सकते हैं। बस इस चीज़ के लिए आप केयरफुल रहें, आप बहुत ज़्यादा ध्यान रखें इस चीज़ का कि पाउडर उड़े नहीं और बच्चे की नोज़ और माउथ के थ्रू उसकी बॉडी के अंदर नहीं जाए। तो ये थे नहाने के कुछ टिप्स। जिस चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो बच्चे की बॉडी, बच्चे की स्किन बहुत हेल्दी बनी रहेगी, ग्लो करती रहेगी, शाइनी बनी रहेगी। और ये चीज़ों का अगर ध्यान नहीं रखते हैं तो हम बेशक बच्चे को रोज़ नहलाते रहें, उसकी skin day by day dull होती चली जाती है, डे बाई डे बहुत ड्राई होती चली जाती है। जब से भी आप बच्चे को बाथ देना स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्टिंग एक महीना ऐसा होता है जो बच्चा अपने पूरे तरीके से सेंस में नहीं होता, बट उसके बाद आप जो भी प्रोसेस उसके साथ करते हैं वो थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करता है उसको। तो जो बाथ का प्रोसेस है उसके लिए आप थोड़ा सा एंजॉयबल बनाओ। ये आपको स्टार्टिंग से ही करना है। आप ये नहीं सोचें कि बच्चा चार पाँच महीने का हो जाएगा उसके बाद से आप ये स्टार्ट करेंगे, क्योंकि ये चीज़ आपको भी सीखनी है कि आपको वो प्रोसेस को एंजॉयबल कैसे बनाना है और बच्चे को भी वो ऑब्ज़र्व करने में टाइम लगेगा। क्योंकि हमने देखा है कि बच्चे कई बारी डेढ़ साल के या दो साल के हो जाते हैं, उसके बाद भी वो नहाते टाइम रोते हैं। तो पर्पस यही होता है उसका कि बच्चा नहाने की जो प्रोसेस को है वो एंजॉय नहीं कर पाता। इवन नहाने का ही नहीं, आप आपको बच्चे को खाना खिलाना है, आपके आपको बच्चे का कोई और काम भी करना है, हर प्रोसेस को बच्चे के लिए थोड़ा सा एंजॉयबल बनाएं, जो हर प्रोसेस को बच्चा एंजॉय कर सके। उसे ये नहीं लगे कि उसे एक काम करना है, उसे हर चीज़ एक गेम की तरह लगना चाहिए, क्योंकि जब तक बच्चा एंजॉय नहीं करेगा तब तक वो प्रोसेस को कंप्लीट नहीं कर पाएगा।
तो नहाने के लिए भी आप ऐसे ही करें, जब आप बच्चे को नहला रहे हैं तो कुछ हैप्पी साउंड्स निकालें, उसको थोड़ा सा पानी के साथ खेलना सिखाएं। आप बच्चे के लिए बाथ टब मंगवा सकते हैं। आजकल बाथ टब में डालने के लिए बहुत छोटे छोटे टॉयज़ आते हैं, आप वो कर सकते हैं। बेसिकली किसी भी तरीके से जो आपको लगता है कि बच्चा बाथ को इस तरीके से एंजॉय कर सकता है, आप वो सब कर सकते हैं। बट आप ये स्टार्टिंग से ही शुरू कर दें। जब आप बच्चे को नहलाना शुरू ही कर रहे हैं, जब बच्चा एक डेढ़ महीने का है तभी से आप ये चीज़ें शुरू कर दें। वो साउंड को बच्चा सुनने की कोशिश करेगा और जैसे जैसे वो बड़ा होगा, जैसे जैसे वो हैप्पी साउंड्स आप निकालेंगे उसको नहलाते टाइम, वैसे वैसे वो उसको सीखना स्टार्ट करेगा और वैसे वैसे उसको वो प्रोसेस ईजी लगेगा, अच्छा लगेगा। प्रिशिता जब से पैदा हुई है, जब से हमने उसको नहलाना स्टार्ट किया है, आप सब जानते हैं आज वो अभी नाइन मंथ्स की हो चुकी है, नाइन मंथ्स उसने कंप्लीट कर लिए हैं। प्रिशिता नहाते टाइम आज तक कभी भी नहीं रोई है। हालांकि हमने अभी तक उसके लिए बाथ टब भी नहीं मंगवाया, हम उसको नॉर्मली बाथरूम में ले जाते हैं और ऐसे ही उसको नहलाते हैं। बट क्योंकि हम उससे बात करते हैं उस टाइम पे, वो हैप्पी साउंड्स निकालते हैं लाइक वाओ और येस, कुछ इस तरीके से आप साउंड्स निकालिए जो बच्चे को अच्छा लगे। वो थोड़ी देर के लिए पानी के साथ खेलती है, उसे बहुत अच्छा लगता है, तो नहाने की प्रोसेस को वो बहुत एंजॉय करती है। आप ही बेबी के साथ ऐसा ही कीजिए, वो बाथ के प्रोसेस को एंजॉय ज़रूर करें। और एक सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, जब भी आप बच्चे को नहला रहे हैं उससे पंद्रह मिनट पहले उसकी मालिश ज़रूर करें। चाहे आपके पास पाँच मिनट का ही टाइम हो, चाहे आपके पास दस मिनट का ही टाइम हो, आप थोड़ी सी मालिश उसको ज़रूर कर दें। मालिश आप कभी भी उसकी मिस ना करें। बात तो आप डेली बच्चे को देना ही देना है आपको, विंटर से या समर से, सिर्फ उस टाइम पे आपको बात नहीं देना है जब उसको फीवर है या उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है। अदरवाइज़ आप बच्चे को बात कोशिश करें कि डेली दें और बात से पंद्रह मिनट पहले आप उसको मालिश कर दें। पाँच या दस मिनट की मालिश भी बच्चे पे काफ़ी है। आप बेबी ऑयल के साथ में बड़े सॉफ्ट हैंड से उसकी फटाफट से मालिश कर दें। और क्योंकि बच्चे की हेड मसाज बहुत ज़रूरी होती है, बच्चे की हाथों की मसाज, उसकी टांगों की मसाज, उसके पेट की मसाज, आप जब एक बार ही उसको दस मिनट का भी मसाज दे देते हैं तो तो बेबी बहुत बहुत अच्छा फील करता है सारा दिन। उसका ब्लड का फ्लो बहुत अच्छा बना रहता है, उसका ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा बना रहता है। तो आप मालिश ज़रूर करें और मालिश के लिए ये ध्यान रखें, मैं पंद्रह मिनट पहले इसलिए बोल रही हूँ कि पंद्रह मिनट से ज़्यादा उसकी बॉडी पे आप ऑयल को ना रखें, क्योंकि पंद्रह मिनट से ज़्यादा आप ऑयल रखेंगे तो वो डस्ट अट्रैक्ट करता रहेगा। तो नहाने से सिर्फ पंद्रह मिनट पहले आप मालिश करें पाँच या दस मिनट के लिए, और वो मालिश आप ज़रूर करें। बच्चे की बॉडी उससे बहुत अच्छी रहती है, बच्चे को उससे बहुत अच्छी फीलिंग होती है। तो ये था मेरा एक्सपीरियंस जो मैंने शेयर किया आपके साथ। आगे मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, एक नए वीडियो के साथ। अगर वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना, वीडियो को शेयर ज़रूर करना, और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। और उन लोग के साथ ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर शेयर करें जिन्हें आपके आपको लगता है जिनके पास छोटे बेबीज़ हैं, जिसे जिन लोगों को इस इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत है, तो उन लोग के साथ आप प्लीज़ शेयर ज़रूर करें। और आगे आपको लगता है कि किसी भी टॉपिक पे हमें वीडियो करना चाहिए या किसी भी टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ आप कमेंट पोस्ट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much.